नमस्कार भाइयों। भाइयों, आपके आँखों के लिए आज बहुत अच्छा मैं आपको एक नुस्खा देने जा रहा हूँ। आप इसको सर्दी में करिए, गर्मी में करिए, कभी भी करिए, लेकिन ये आँखों की रोशनी बढ़ाएगा, बहुत ज़्यादा बढ़ाएगा। और यहाँ तक कि आपने लगातार किया तो चश्मा भी उतर सकता है आपका। लगातार इसको लंबे समय के लिए चार छः महीने करना पड़ेगा, चश्मे के नंबर भी आपको कम हो जाएंगे और आंखों की रोशनी बढ़ जाएगी। अगर आपकी आंखों से धुंधलापन दिखाई दे रहा है या आंखों पर, पलकों पर खुजली चलती है, ऐसा कोई रोग है, या फिर थोड़ी देर कहीं भी नज़र जमा लिया यानी पढ़ने बैठ गए या सुई धागा लेके बैठ गए तो आंखों में रड़क पड़ेगी और आंखों को यूं मसलना पड़ेगा, और जब मसलोगे तो ऐसा लगेगा कि आंख के अंदर रेत घुस गया है, रड़क पड़ेगी। ऐसा भी अगर हो रहा है या धुंधलापन किसी प्रकार से धुंधला दिखाई दे रहा है तो वो सब दूर हो जाएगा। आपको एक छोटा सा नुस्खा बता रहा हूँ, आप मेरे नुस्खे को लिख लें और बना के देखें। कुछ ही दिनों में यानी तीसरे दिन से आपको पता लगना शुरू हो जाएगा। और नुस्खा भी घर बैठे आप बनाओगे, घर पे ही उठा के सामान घर पे ही बना लेना बहुत ही आसान है। और नुस्खा आप लिख लो, मैं आपको बता देना चाहता हूँ। तो आपको क्या करना है, जीरा लेना है। जीरा आपको 100 ग्राम लेना है, 100 ग्राम जीरा। और जैसे काली मिर्च आती है वैसे ही सफ़ेद मिर्च आती है, पंसारी से मांगेंगे तो आपको मिल जाएगी। 25 ग्राम आपको सफ़ेद मिर्च लेनी है। ये सफ़ेद मिर्च आपके खून को तो साफ करती करती है, आंखों की रोशनी के लिए रामबाण है ये सफ़ेद मिर्च। काली मिर्च से भी 4 गुना आगे बढ़कर आंखों की रोशनी को बढ़ाती है। आप सफ़ेद मिर्च मांगना, जो सेम काली मिर्च जैसी होती है, गोल गोल होती है, छोटी छोटी, लेकिन काली मिर्च का रंग काला होता है और सफ़ेद मिर्च का रंग सफ़ेद होता है, बस इतना ही फ़र्क होता है। तो 25 ग्राम आप सफ़ेद मिर्च ले लेना। और धागे वाली जो मिश्री होती है जिसको सिट्टा मिश्री बोलते हैं, तो ये सिट्टा मिश्री आपको 100 ग्राम लेना है। आप इन तीनों चीज़ों को लेकर और ग्राइंड कर लेना। मिश्री को पहले छोटा तोड़ लेना, तोड़कर छोटा छोटा टुकड़ा कर लेना, उसके बाद में ग्राइंड करना, वरना ये ग्राइंडर को जार को तोड़ देगी। तो छोटे छोटे टुकड़े करके उसके बाद में मिश्री को पीस लेना और तीनों चीज़ों का एकदम से पाउडर बना लेना। जब इसका पाउडर बन जाए तो फिर आपको क्या करके करना है कि इसके पाउडर में 50 ग्राम गाय का जो बिलोने का घी हो, ये नहीं कि डब्बे वाला, डब्बे वाला नहीं लेना, डब्बे पर तो गाय की फोटो होती है, गाय का घी नहीं होता।
आपको लेना है बिलोने वाला गाय का घी 50 ग्राम, और ये 50 ग्राम घी भी आपको क्या करना है कि इस पाउडर के अंदर मिक्स कर लेना है। एकदम से मिक्स मिक्स करके डब्बे में डालकर रख लेना। और फिर आप इसको सुबह शाम आपको क्या करना है कि पहले एक एक चम्मच लेना शुरू करना है। सुबह शाम एक एक चम्मच लेना है, वो भी दूध के साथ में लेना है। और जैसे ही आप इसको हजम करना शुरू कर दो तो एक सप्ताह बाद में दो दो चम्मच लेना है। अगर बच्चा है कोई, उसको देना चाहते हो तो उसको आधा चम्मच से शुरू करना है और आगे बढ़ाते हुए एक चम्मच तक कर देना है। बड़ा आदमी एक चम्मच से शुरू करेगा और दो चम्मच लेगा। इस प्रकार इसको कुछ दिन लोगे तो कुछ दिन में ही आपको जितनी मैंने आँखों की बीमारियाँ बताई, आँखों का लाल रहना, आँखों की पलकों पे खुजली आना, या फिर आँखों में रड़क पड़ना, आँखों से धुंधला दिखाई देना, ये सब रोग आपके ठीक होकर आपकी आँखें गिद्ध जैसी एकदम तेज हो जाएगी और आप बीमारी मुक्त हो जाएंगे। ये आँखों के लिए रामबाण नुस्खा एकदम एक बार आजमा के देखना। जो भी इसको आजमाएगा रोता हुआ हंसने लग जाएगा, इतना अच्छा ये नुस्खा है। और कम से कम इसको तीन महीने तक लेंगे तो तीन महीने में ये आपके चश्मे को उतारने के लिए मजबूर कर देगा आपको। इतना अच्छा नुस्खा है। तो आप इस नुस्खे को लीजिए। मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए नमस्कार। जय हिंद, जय भारत।